आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सा वाइट सोस पास्ता चलते हैं इसकी डिटेल रेसिपी की तरफ तो सबसे पहले हम मिक्रोणी बॉयल कर लेंगे हमने ले लिया है पानी इसको बॉयल कर लिया है इसमें डाले एक चमच ऑईल और एक चमच डाला है नमक का तब तक हम अपना मेरिनेट कर लेते हैं चिकन तो यहां हमने लिया है 500 ग्राम के क्रीब बोलनेस चिकन इसमें डालेंगे हजबी जूरत नमक एक चुथाई चमच की क्रीब डालेंगे गार्लिक पाउडर आपके पार फ्रेश हो तो आ फ्रेश डाले और एक चुथाई चमच डालेंगे काली मिड़्च का एक चमच डालेंगे विनिगर का एक चुथाई चमच डालेंगे जड़ा मिर्च अच्छे से करलेंगे स्को मिउक्स अब यहां हमारे यह अच्छे से बॉयल हो चुका है अब इसको स्टेन कर लेते हैं तो अब एक कड़ाई में ले लेते हैं एक चमच के करीब ओयल और अपना मेरिनीड की अवाचिकन पका लेते हैं इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना इसको बिल्कुल हलकी आँच पर इसको हम पकाएंगे छे से साथ मिनट के बाद यह देखिए हमारा यह अच्छी तरह पक के रैडी हो चुका है अब इसको निकाल लेते हैं फलेट में उसे कड़ाई में लेंगे हम एक चमच के करीब ओयल साथ ही इसमें डाल देंगे तीन अदद बारी कटेवे लसन के जवे साथ इसमें डाल देंगे हम बारी कटेवे मुश्रूम बारी कटी हुई गाजर और बारी कटी हुई शिमला मिर्च पान से छे मिर्च तक इसे अच्छे से भूल लेंगे अब इसमें डालेंगे हम हजब जूरत नमक एक चुताई चमच डालेंगे दरा मिर्च एक चुताई चमच डालेंगे काली मिर्च अच्छे से पका लेंगे अब इसमें डालेंगे हम आदी चमच के करीब डालेंगे हम चीनी चिनी डालने से इसमें फ्लेवर भी बहुत अच्छा हैगा और इसका कलर भी ऐसा ही रहेगा यह देखिए अब हमारी वेजिटेबल्स रेड़ी हैं इसको भी हम करते हैं साइट पे अब अब अपने करते हैं सोस तियार तो यहां हमने दो चमज ली हैं बटर के इसको मेल्ट करने के बाद इसमें डालेंगे हम दो चमज के करीब मैदा अच्छे से इसको पका लेंगे अब इसमें डालेंगे हम एक ग्लास के करीब दूद आजस्ता इस्ता डूड डालके और इसको अच्छे से फैंटते जाएंगे ताकि ये अच्छी से मिक्स हो जाए अब इसमें डालेंगे हम आदा चमर के करीब चीनी एक चुता ही चमर डालेंगे हम कारी मिर्च का एक चुता ही चमर डालेंगे जरा मिर्च का हजब जरूर डालेंगे नमक अच्छी से इसको एक से दो मिन तक पका लेंगे अब इसमें डालनेंगे हम दो चमर चीज के अगर आप चीज ना हो आपके पास तो आप इसमें आधा कप के करीब क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं यह देखिए हमारे अच्छे से सोस त्यार हो चुकी है इसको हमने ज़्यादा गाड़ा नहीं करना अब इसमें हम डालेंगे अपना पकावा चिकन एक से दो मिन तक पकाएंगे अब इसमें डालनेंगे हम त्यार की हुई अपनी वेजिटेबल्स आज बिलकुल हमने दम वाली रख रही हैं बिलकुल लो नहीं तो यह एक दम से गाड़ा हो जागा अब इसमें डालेंगे हम टू कप्स के करीब अपना बॉल पास्ता अगर आपको ज्यादा सोस पसंद है तो आप वन कप डालें यह देखिए हमारा पास्ता बिलकुल त्यार है अब इसको करते हैं डिश आउट तो लीजिए हमारी मज़दार से वाइट सोस पस्ता रेसिपी आप जरू ट्राइ कीजिएगा हमें शेयर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें हमेशा दूआ में याद रखेगा अलाह अफीज